नमस्ते दोस्तों, आज मैं आपको लेकर चलने वाला हूँ मनाली की एक धांसू ट्रिप पर. मनाली, एक ऐसा शहर जहां हर पल एक एडवेंचर है. तो चलिए शुरू करते हैं. उसे, पहले बात करते हैं कैसे पहुँचे? आप दिल्ली से डाइरेक्ट बस या कार ले सकते हैं. रास्ते में आपको देखने मिलेंगे दिल चुरा लेने वाले नजारे और हरी भरी घाटियां. मनाली पहुँचते ही, सबुसे पहला स्टॉप होना चाहिए हिडिमबा देवी मंदिर. ये एक प्राचीन मंदिर है, जो घने देवदार के जंगल के बीच में है. इस मंदिर की बनावट और शान्ती आपको एक अलग ही अनुभव देंगे. अब बात करते हैं ओल्ड मनाली की. यहां आपको मिलेंगे काफी सारे आरामदायक कैफे और रंग बिरंगी बाजारें. ये जगह बैक पैकर्स के लिए जन्नत जैसी है. अगर आप एडवेंचर के शौकीन हैं, तो सोलंग वैली जरूर घुमें. यहां पर आपको पैरगलाइडिंग, जोर्बिंग और स्कीइंग जैसी रोमांचक गतिविधियां मिलेंगी. रोहतांग पास भी एक घूमने वाली जगह है. यहां से आपको बर्फ से ढखे पहाड़ों और खूबू सूरत नजारों का एक बेजोड दृश्य मिलेगा. बस या बाइक लेकर आप यहां आसानी से पहुँच सकते हैं. शौपिंग के लिए मनाली मॉल रोड एकदम सही है. यहां आपको स्थानीय हस्त शिल्प, उनी कपड़े और यादगार चीजें मिल जाएंगी. खाने के शौकीन है? ट्राइ करें स्थानीय हिमाचली व्यंजन जैसे सिड्डू और ट्राउट फिश. यह व्यंजन आपके स्वाद कलियों को एक अनोखा अनुभव देंगे. रहने के लिए आपको हर बजट के हिसाब से विकल्प मिल जाएंगे. बजट हॉस्टल से लेकर लग्जरी रिसॉर्ट्स तक मनाली में सब कुछ है. तो ये थी मेरी मनाली की पूरी टूर गाइड. अगर आपको ये वीडियो पसंद आई, तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें. मिलते हैं अगले व्लॉग में. तब तक के लिए. सेफ ट्रेवल्स.